Subject go में आपका स्वागत है। आज हम जानेंगे कि कंपनी में काम करने के लिए हम ऐसा क्या चीज़ सीखें computer के अंदर जिससे जो हमें जॉब आसानी से मिल पाए। देखिएगा, हम computer course अगर नहीं करेंगे तो आज के टाइम में जॉब मिलना बहुत मुश्किल होता है। तो मैं आपको यहाँ पे computer course के अंदर कुछ ऐसे बेसिक चीज़ बता दूंगा जिसको जो है आप बहुत ही कम समय में भी सीख सकते हैं और उसके बाद किसी भी कंपनी में जॉब के लिए आप जा सकते हैं और आपको हंड्रेड परसेंट जॉब मिलने के चांस फिर बन जाते हैं। तो चलिए इन चीज़ों के बारे में जानते हैं। तो देखिए, मैं यहाँ पे आपको कुछ ऐसी चीज़ों के बारे में बताऊंगा जो कि ज़्यादातर कंपनियों में इस्तेमाल किया जाता है और ये सीख के जो आप नॉर्मल किसी भी कंपनी में जो जॉब के लिए अप्लाई कर सकते हैं और जॉब कर सकते हैं। लेकिन उससे पहले मैं आपको यहाँ पे बताना चाहूँगा कि अगर अभी तक आपने subject go चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो वीडियो के नीचे दिए सब्सक्राइब बटन को दबा के subject go चैनल सब्सक्राइब कर लीजिए और उसके साइड में दिए घंटी को भी दबा दीजिए, जिससे जब भी कोई नया video subject go का आए तो उसके बारे में आपको सबसे पहले जानकारी मिल पाए और आप जो उस वीडियो को फ्री में सबसे पहले देख पाए। तो चलिए जानते हैं कि कौन-कौन सी चीज़ें हैं जो कि हम सीख सकते हैं आसानी से और उसके बाद किसी भी कंपनी में जॉब के लिए जो हम जा सकते हैं। तो देखिए, यहाँ पे आता है कि कुछ ऐसी बेसिक चीज़ें मैं यहाँ पे आपको बताने वाला हूँ जो कंपनी में ज़्यादातर लोग जो है इस्तेमाल करते हैं और वो चीज़ अगर आप सीख लेते हैं तो आप भी किसी कंपनी में जो है इंटरव्यू दे सकते हैं और वहाँ पे बता सकते हैं और फिर आप भी वहाँ पे जॉब जो है कर सकते हैं। तो चलिए जानते हैं कुछ ऐसी बेसिक चीज़ों के बारे में जिनका इस्तेमाल जो है ज़्यादातर कंपनियों में होता है। तो यहाँ पे सबसे पहले मैं बता देता हूँ कि ये चीज़ वो सभी लोग कर सकते हैं जिन्होंने टेंथ पास कर लिया हो या ट्वेल्थ पास कर लिया हो या फिर डिग्री कर लिया हो। यहाँ पे कोई भी ऐसा रिक्वायरमेंट नहीं चाहिए कि हाँ उस बंदे ने टेंथ कर लिया हो, ट्वेल्थ पास हो या डिग्री कर चुका हो तभी वो कर सकता है। ये जो मैं चीज़ें यहाँ पे बताने वाला हूँ इन चीज़ों को कोई भी सीख सकता है, इसका कोई भी लिमिट नहीं है, कोई भी टाइम पीरियड नहीं है, कोई भी इसे कर सकता है, कोई भी जो है इन चीज़ों को आसानी से सीख सकता है। तो चलिए जानते हैं। तो सबसे पहले आता है माइक्रोसॉफ्ट ऑफिस पैकेज। अब ये क्या होता है? देखिए, माइक्रोसॉफ्ट ऑफिस पैकेज एक सॉफ्टवेयर है माइक्रोसॉफ्ट कंपनी का, जिसके अंदर जो है कुछ बेसिक सॉफ्टवेयर दिए गए हैं कंपनियों में काम करने के लिए। अब यहाँ पे सबसे पहले जो आता है वो आता है MS Word. MS Word 2007 आपने नाम सुना भी होगा। MS Word अगर आप सीख लेते हैं, यानी कि MS Word का यूज़ किया जाता है टाइपिंग करने के लिए, कोई भी चीज़ इसमें टाइप करने के लिए कंपनी के अंदर, तो MS Word आप सीख सकते हैं 2007 वाला या 2003 या 2019। अब इसके जो है अलग-अलग वर्जन है यहाँ पे, तो आप कोई सा भी सीख सकते हैं। उसके बाद आता है M S Excel. M S Excel भी आपको आना चाहिए। एम एस एक्सेल का यूज़ करते हैं किसी भी कंपनी में, कहीं पे भी एम एस एक्सेल का यूज़ किया जाता है हिसाब नोट करने के लिए या बिल तैयार करने के लिए या कोई भी चीज़ नोट करके रखने के लिए, डेटा वगैरह तैयार करने के लिए या रखने के लिए। यूँ समझ लीजिए कि जो मैथ का बुक होता है, जितने आप जोड़ घटा गुना भाग करते हैं वो सब मैथ के बुक के अंदर आता है। तो उसी तरह से एक्सेल में आप जो है ये काम कर सकते हैं, किसने क्या चीज़ कितना बेचा, कितना खरीदा, कितना पैसा हमने दे दिया, कितना बाकी है बैलेंस, वो सभी चीज़ जो है एम एस एक्सेल के अंदर आता है, इसी के अंदर जो है काम किया जाता है। उसके बाद आता है MS Powerpoint.
पावर पॉइंट के अंदर जो है प्रेजेंटेशन बनाया जाता है। जैसे मान लीजिए किसी भी चीज़ के ऊपर जब विचार करते हैं, जैसे मान लीजिए कंपनी के जो कुछ स्टाफ है उन्होंने सोचा है कि पहले वो Mobile में ही काम करते थे, लेकिन आप जो वो लैपटॉप भी बनाएँगे, तो वो पहले क्या करेंगे, ऐसा तो नहीं है कि डायरेक्ट लैपटॉप बनाना शुरू करेंगे, पहले उसके ऊपर जो है वो विचार करेंगे, सोचेंगे कि लैपटॉप अगर हम बनाते हैं तो किस तरह का डिज़ाइन होगा और उसमें क्या-क्या फैसिलिटी होगा, क्या-क्या फीचर होगा, तो उसके लिए वो पहले प्रेजेंटेशन बनाएंगे और मीटिंग में वो प्रेजेंटेशन चलाएंगे और दिखाएंगे कि ये चीज़ें हमने प्लान किया है, इस तरह से ये काम करेगा। तो वो जो प्रेजेंटेशन होता है वो इसी के अंदर बनाया जाता है, पावर पॉइंट के अंदर। उसके बाद बात करते हैं यहाँ पे कि ये जो यहाँ पे देख रहे हैं आप 2007 लगा हुआ है सभी में और 2019 भी लास्ट में, तो इसका मतलब ये है कि आप जो है 2007 वाला सीख सकते हैं या 2003 वाला। इसी तरह से एक्सेल भी है, इसी तरह से पावर पॉइंट भी है। अब यहाँ पे बात कर लेते हैं कि 2007 क्यों सीखे और 2013 क्यों। तो देखिए 2007 वाला जो है ये तो पुराना है, लेकिन ये बहुत ही पॉपुलर है। तो आप कहीं पे भी जाते हैं, किसी भी इंस्टीट्यूट में कहीं भी सीखते हैं तो 2007 का सीख सकते हैं या 2013 या 19 वाला। लेकिन 2007 से जो नीचे का वर्जन होता है जैसे 2003, वो मत सीखिए, वो सीखने से कोई भी फ़ायदा नहीं है। 2007 सीखिए या फिर 2013 या 19, अगर 2007 भी सीखते हैं तो भी बेस्ट है। उसके बाद आप 2003 या और 2019 जो है आसानी से चला सकते हैं। इनमें जो है थोड़ा सा फीचर जो है कुछ अलग होते हैं। आगे जानते हैं, आगे आता है इंग्लिश हिंदी टाइपिंग। अब यहाँ पे आपको इंग्लिश टाइपिंग भी आना चाहिए और हिंदी टाइपिंग भी। अब स्पीड कितना चाहिए टाइपिंग का तो वो जान लेते हैं। देखिए यहाँ पे कम से कम अगर स्पीड अगर आपका 27 है, 28 है, 30 है तो आप जो है कंपनी में आसानी से जो वहाँ पे इंटरव्यू में पास हो जाएंगे। ठीक, तो यहाँ पे कम से कम आपका टाइपिंग स्पीड जो है वो 27 या 30 जो है होना चाहिए। उसके बाद आता है यहाँ पे Internet नॉलेज। आपको जो है बेसिक Internet का नॉलेज होना चाहिए, जैसे जीमेल कैसे करते हैं और अगर हमें किसी ने जीमेल किया है तो हम कैसे खोल के पढ़ेंगे, कैसे रिप्लाई करेंगे, और कोई भी चीज़ अगर सर्च करना है गूगल पे तो कैसे सर्च करेंगे, ईमेल कैसे लिखेंगे और चैट वगैरह कैसे करते हैं, ये चीज़ें आपको जो है पता होना चाहिए, इन चीज़ों का नॉलेज होना चाहिए, बेसिक नॉलेज। अब बात करते हैं कि जब आप इन सभी चीज़ों को सीख लेंगे तो आप क्या-क्या काम कर सकते हैं। देखिए आप डाटा एंट्री में काम कर सकते हैं, आप टाइपिंग का काम कर सकते हैं, आप प्रेजेंटेशन बनाने का काम कर सकते हैं, और भी जो टाइपिंग में होता है और जो कंपनी में काम करते हैं एम एस एक्सेल वगैरह पे रिपोर्ट वगैरह तैयार करना, सेल परचेस, ये काम जो है आप कर सकते हैं। चलिए आगे जानते हैं कि जब आप ये काम करेंगे तो सैलरी कितना मिलेगा। तो देखिए बेसिक सैलरी जो स्टार्ट होता है वो होता है दस हज़ार से, और नॉर्मल जो सैलरी मिलता है कंपनी में वो मिलता है पंद्रह हज़ार से लेके सत्ताईस हज़ार। अब देखिए दस हज़ार सैलरी तो उन्हें मिलता है शुरू में जो टेंथ पास ट्वेल्थ पास होते हैं, फ्रेशर होते हैं। लेकिन जो यहाँ पे ज़्यादा नॉलेज होता है, जिनको एक या दो साल का या छः महीने का तीन महीने का एक्सपीरियंस होता है और भी कहीं काम कर चुके होते हैं, तो उनको जो है कुछ कंपनी में पंद्रह हज़ार भी सैलरी मिलता है और कहीं पे सत्ताईस हज़ार तक जो है मिल जाता है।
चलिए अब आगे जानते हैं कि ये चीज़ें आप सीखेंगे कैसे, यानी जैसे यहाँ पे अगर आपको सीखना हो MS Word, Excel, PowerPoint, तो ये चीज़ें आप सीखेंगे कैसे। तो देखिए इसे आप टेंथ ट्वेल्थ अगर आपने कर लिया है, डिग्री कर लिया तो भी कर सकते हैं, और अगर आपने ना टेंथ किया है, ना ही ट्वेल्थ किया है, ना ही आपने कोई डिग्री कर रखा है और ना ही आपको पढ़ाई का ज़्यादा नॉलेज है, तो भी आप इन चीज़ों को कर सकते हैं, क्योंकि मैंने आपको पहले ही बताया कि ये बेसिक चीज़ें ये तो सभी को आने ही चाहिए। तो ये सीखेंगे कैसे उसके ऊपर बात करते हैं। तो देखिए ये चीज़ें जो आप किसी computer course के अंदर सीख सकते हैं। कई ऐसे computer course है जिनके अंदर ये सभी चीज़ें सिखाए जाते हैं, MS Word भी, एक्सेल भी, पावर पॉइंट, इंग्लिश, हिंदी टाइपिंग और Internet. तो कौन-कौन से कोर्स होते हैं जिनमें ये सिखाए जाते हैं? तो सबसे पहले यहाँ पे आता है बेसिक computer course. एक कोर्स होता है computer के अंदर जिसका नाम है बेसिक computer course. अगर आप बेसिक computer course करते हैं तो उसके अंदर आपको MS Word, Excel, PowerPoint ये तीनों चीज़ें वहाँ पे सीखने के लिए मिल जाएगा आपको। साथ में इसके अलावा और भी कुछ बेसिक चीज़ें होता है जो आपको सिखाया जाता है, और वहाँ पे इंग्लिश टाइपिंग भी हो जाएगा आपको, हिंदी टाइपिंग नहीं होगा। और अगर टाइपिंग अच्छे से आप सीखना चाहते हैं इंग्लिश हिंदी, तो इसके लिए जो अलग कोर्स आपको करना पड़ेगा। और Internet का नॉलेज भी आपको बेसिक computer course के अंदर मिल जाएगा। और ये बेसिक computer course जो है ये तीन महीने का होता है। चलिए आगे जानते हैं कि कोई और कोर्स है जिसके अंदर ये चीज़ें सिखाया जाता है। तो एक और कोर्स है जिसका नाम है कोर्स ऑन computer कॉन्सेप्ट, यानी कि इसे शॉर्ट में कहते हैं triple C, C C C, triple C. इसके अंदर भी ये सभी चीज़ें सिखाए जाते हैं, ठीक है। यहाँ पे इंग्लिश हिंदी टाइपिंग नहीं होता ट्रिपल सी के अंदर भी। ट्रिपल सी के अलावा जो है बहुत सारे कोर्स होते हैं जिनके अंदर इंग्लिश हिंदी टाइपिंग आता है, लेकिन इंग्लिश हिंदी टाइपिंग अगर आपको अभी सीखना है तो आप कोई छोटा सा कोर्स कर सकते हैं दो या तीन महीने का, जिसके अंदर सिर्फ आप हिंदी और इंग्लिश का टाइपिंग सीख सकते हैं। उसके बाद बात करते हैं कि और भी कोई computer course है जिसके अंदर ये चीज़ें सिखाए जाते हैं। तो हाँ, एक कोर्स और भी है, उस कोर्स का नाम है diploma in computer application, D C A। इसके अंदर भी आप जो है सीख सकते हैं। अब यहाँ पे बात कर लेते हैं कि बेसिक computer course कितने साल का होता है। तो देखिए ये जो है सिर्फ तीन महीने का होता है बेसिक computer course, आप जो है तीन महीने के अंदर कर सकते हैं। और ट्रिपल सी जो है ये भी तीन महीने का है, और डी सी ए जो है ये छः महीने का होता है और तीन महीने का भी होता है। तो अगर आपको इन कोर्स के बारे में ज़्यादा डिटेल में नॉलेज चाहिए तो इसके ऊपर Subjectgo का video पहले से बना हुआ है, उसका लिंक मैंने इस video के डिस्क्रिप्शन में दे दिया है, वहाँ पे क्लिक करके आप देख सकते हैं और जान सकते हैं। अब बात करते हैं कि अगर आप किसी इंस्टीट्यूट से, कहीं कोचिंग से ये चीज़ें नहीं सीखना चाहते हैं तो फिर क्या करें। तो देखिए इसके लिए तो आपको पता है कि Internet पे आजकल सभी तरह के नॉलेज जो आपको फ्री में मिलने वाला है। तो यहाँ पे आप जो है सर्च कर सकते हैं। यूट्यूब में Subjectgo का एक चैनल है Subjectgo के नाम से, तो वहाँ पे जाके और आप जो है MS Word, Excel, PowerPoint, English Hindi typing, internet knowledge, ये सभी चीज़ें फ्री में वहाँ पे सीख सकते हैं। तो आप जो है यूट्यूब में टाइप कर सकते हैं Subjectgo और उसके बाद Subjectgo के चैनल को सब्सक्राइब करके वहाँ पे सीख सकते हैं। तो इस video में इतना ही। अगर video आपको पसंद आया तो इस video को Like कीजिए और इस video को जो है अपने दोस्तों के साथ जो है शेयर कीजिए सोशल मीडिया पे। और अगर आप अपना कोई सवाल पूछना चाहते हैं तो आप जो है Subjectgo वेबसाइट पे आप अपना सवाल पूछ सकते हैं और आप मुझसे जो है इन सोशल मीडिया पे जुड़ सकते हैं। और देखते रहिए Subjectgo और सीखते रहिए। धन्यवाद।